नमस्कार दोस्तों, STUDY WITH MASTI चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और हम लोग देख रहे थे मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत में हम लोग देखेंगे सूफी आंदोलन। बच्चों, चारों तरफ कोरोना से मौतें हो रही थी, इससे आदमी सदमे में था देख करके, ताकि इस पढ़ाई लिखाई को बंद करके लोगों की हेल्प करने में और काउंसिल करने में कम से कम लोगों को बताया जाए कि भाई क्या कैसे सावधानी रखना है। इसके लिए आदमी थोड़ा सा वीडियो को रोका हुआ था। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके शेयर करें ताकि आपके दूसरे मित्र तक भी पहुंचे। अब यह है कि अभी आपको कोरोना के साथ ही सावधानी के साथ रहना है, जीना है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं, जो लोग सूफी संतों से शिष्यता ग्रहण करते थे उन्हें मुरीद कहा जाता था। मुरीद, देखिए स्टैटिक को भी ध्यान में रखना जरूरी है। स्टैटिक का तैयार करने का फ़ायदा ये होता है कि आपका एक बार स्टैटिक तैयार हो गया तो वो हर एक एग्जाम में पूछा जाएगा, और करंट में है कि हमेशा आपको अपडेट रहना होता है, तो सबका महत्व है। लेकिन स्टैटिक को लोग इग्नोर कर देते हैं। स्टैटिक को तैयार करके रखना चाहिए ताकि आप एक दो दिन के रिवीजन में पूरा आप तैयार हो जाएं। सूफी जिन आश्रमों में निवास करते थे उन्हें खानकाह या मठ कहा जाता था। सूफी आंदोलन के बारे में बात चल रही है, चलिए आगे चलते हैं। सूफियों के धर्म संघ बासरा इस्लामी सिद्धांत के समर्थक और बेसारा इस्लामी सिद्धांत से बधे नहीं में विभाजित थे। तो सूफी धर्म जो है दो चीज में, बासरा और बेसरा में विभाजित था। बासरा जो इस्लामी सिद्धांत के समर्थक थे और बेसरा बेसारा इस्लामी सिद्धांत से बधे नहीं थे, अर्थात ये बधे नहीं थे, मानते थे लेकिन बधे नहीं थे, विभाजित थे। चलते हैं। भारत में चिश्ती एवं सुहरावर्दी सिलसिले की जड़ें काफ़ी गहरी थीं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिला की शुरुआत की। ये पूछेगा आपसे कि चिश्ती सिलसिला की शुरुआत किसने की, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिला की शुरुआत की। चिश्ती सिलसिला का प्रमुख केंद्र जो है अजमेर था। आराम से पढ़ेंगे समझ समझ के। चिश्ती सिलसिला के कुछ अन्य महत्वपूर्ण संत थे निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद, बख्तियार काकी, शेख बुहरा बुरहानुद्दीन गरीब। बाबा फरीद बख्तियार काकी के शिष्य थे। बाबा फरीद जो है बख्तियार काकी के शिष्य थे।
तो चिश्ती सिलसिला की शुरुआत कौन किया है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। इसको आप लोग याद रखेंगे, पूछेगा आपसे। और चिश्ती सिलसिला के या चिश्ती मत के समर्थक कौन से थे? निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद, बख्तियार काकी एवं शेख बुरहानुद्दीन गरीब। आगे चलते हैं। बाबा फरीद की रचनाएं गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल हैं। यही जो बाबा फरीद जो बख्तियार काकी के शिष्य थे, वही कह रहा है कि बाबा फरीद की रचनाएं गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल हैं। बाबा फरीद के दो महत्वपूर्ण शिष्य थे, निजामुद्दीन औलिया एवं अलाउद्दीन साबिर। बाबा फरीद के शिष्य, बाबा फरीद जो बख्तियार काकी के शिष्य थे, लेकिन बाबा फरीद के शिष्य जो थे निजामुद्दीन औलिया और अलाउद्दीन साबिर। आगे चलते हैं। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने अपने जीवन काल में दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था। इनके प्रमुख शिष्य थे शेख सलीम चिश्ती, अमीर खुसरो, अमीर हसन देहलवी। तो अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? निजामुद्दीन औलिया के। शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने 1340 ईस्वी में दक्षिण भारत के क्षेत्रों में चिश्ती संप्रदाय की शुरुआत की और दौलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया। तो दक्षिण भारत में चिश्ती संप्रदाय को प्रसारित करने में शेख बुरहानुद्दीन गरीब का योगदान था। वही कह रहा है कि शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने 1340 ईस्वी में दक्षिण भारत के क्षेत्रों में चिश्ती संप्रदाय की शुरुआत की और दौलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया। सूफियों के सुहरावर्दी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना शेख शिहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी ने की, किंतु बारह सौ बासठ ईस्वी में इनके सुदृढ़ संचालन का श्रेय शेख बदरुद्दीन जकारिया को है। इन्होंने सिंध एवं मुल्तान को मुख्य केंद्र बनाया। सुहरावर्दी धर्म संघ के अन्य प्रमुख संत थे जलालुद्दीन तबरीजी, सैयद सुर्ख जोश, बुरहान आदि। सुहरावर्दी सिलसिला ने राज्य के संरक्षण को स्वीकार किया था। सुहरावर्दी सिलसिला ने राज्य के संरक्षण को स्वीकार किया था। शेख अब्दुल्ला सत्तारी ने सत्तारी सिलसिले की स्थापना की थी। इसका प्रमुख केंद्र बिहार था। तो सत्तारी सिलसिला का प्रमुख केंद्र बिहार था। आगे चलते हैं।
कादरी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना सैयद अब्दुल कादिर, अबुल कादिर अल जिलानी ने बगदाद में की थी। भारत में इस सिलसिले, सिलसिला के प्रवर्तक मोहम्मद गौस थे, कादरी सिलसिला के। इस सिलसिले के अनुयायी गाने बजाने के विरोधी थे। ये लोग शिया मत के विरुद्ध थे। सुन्नी और शिया मुस्लिम धर्म के दो घटक हैं। ये वही कह रहा कि ये लोग शिया मत के विरुद्ध थे। राजकुमार दारा शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र कादरी सिलसिला के मुल्ला शाह का शिष्य था। नक्शबंदी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना ख्वाजा उबैदुल्ला ने की थी। भारत में इस सिलसिला की स्थापना ख्वाजा बकी बिल्लाह ने की थी। भारत में इसके व्यापक प्रचार का श्रेय बकी बिल्लाह के शिष्य अकबर के समकालीन शेख अहमद सरहिंदी को था। फिरदौसी सुहरावर्दी सिलसिला का ही, की ही एक शाखा थी जिसका कार्य क्षेत्र बिहार था। इस सिलसिले को शेख सफीउद्दीन याहा ने लोकप्रिय बनाया। याहा ख्वाजा निजामुद्दीन के शिष्य थे। ये थोड़ा सा सब बहुत सारे नाम आते हैं, इसको याद रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन बार बार पढ़ेंगे तो चीज़ें याद रहेंगी और आपके काम की चीज़ें आपके पास बनी रहेंगी। तो ये था सूफी आंदोलन। अब हम लोग देखेंगे भक्ति आंदोलन। छठवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन की शुरुआत तमिल क्षेत्र में हुई, जो कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैल गई। तो भक्ति आंदोलन की शुरुआत जो है तमिल क्षेत्र में हुई, जो कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैल गई। भक्ति आंदोलन का विकास बारह अलवार वैष्णव संतों और तिरसठ नयनार शैव संतों ने किया। अलवार जो थे वैष्णव संत थे और नयनार जो है शैव अर्थात भगवान शिव के उपासक थे। शैव नयनार, शैव नयनार और वैष्णव अलवा, अलवार जैनियों और बौद्धों के अपरिग्रह को अस्वीकार, अस्वीकार का ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत भक्ति को ही मुक्ति का मार्ग बताते थे। क्या कह रहा है? जैनियों और बौद्धों के अपरिग्रह को अस्वीकारा, अस्वीकार का ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत भक्ति को ही मुक्ति का मार्ग बताते थे, व्यक्तिगत भक्ति को। आगे चलते हैं। शैव संत अप्पार ने पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को शैव धर्म स्वीकार करवाया।
भक्ति कवि संतों को संत कहा जाता था। उनके दो समूह थे। प्रथम समूह वैष्णव संत थे जो महाराष्ट्र में लोकप्रिय हुए। वे भगवान विठोबा विठोबा के भक्त थे। विठोबा पंथ के संत और उनके अनुयायी बरकरी या तीर्थयात्री पंथ कहलाते थे, क्योंकि हर वर्ष पंढरपुर पंढरपुर का नाम बहुत आता है, क्योंकि हर वर्ष पंढरपुर की तीर्थ यात्रा पर जाते थे। दूसरा समूह पंजाब एवं राजस्थान के हिंदी भाषी क्षेत्रों में सक्रिय था और इसकी निर्गुण भक्ति, हर विशेषता से परे भगवान की भक्ति में आस्था थी। तो निर्गुण भक्ति हर विशेषता पर भगवान की भक्ति में आस्था थी। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, जितना मंथन करेंगे उतना निकलेगा। मैं ये नहीं कहूँ कि मैं आपको घोल करके पिला सकता हूँ, पढ़ना अपने होता है। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा लाया गया। भक्ति आंदोलन शुरू हुआ था दक्षिण भारत में, वही कह रहा कि दक्षिण भारत से उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा लाया गया। बंगाल में कृष्ण भक्ति की प्रारंभिक प्रतिपादकों में विद्यापति ठाकुर और चंडीदास थे। तो ये लोग बंगाल में भक्ति आंदोलन को लाए। बंगाल में कृष्ण भक्ति की प्रारंभिक प्रतिपादकों में विद्यापति ठाकुर और चंडीदास थे। आगे चलते हैं। रामानंद की शिक्षा से दो संप्रदायों का प्रादुर्भाव हुआ। सगुण जो पुनर्जन्म में विश्वास रखता था, रखता है, और निर्गुण जो भगवान के निराकर रूप को पूजता है। तो रामानंद जो उत्तर भारत में ले आए, उसमें से दो संप्रदायों का प्रादुर्भाव हुआ। रामानंद की शिक्षा से दो संप्रदायों का प्रादुर्भाव हुआ। सगुण जो पुनर्जन्म में विश्वास रखता है और निर्गुण जो भगवान के निराकर रूप को पूजता है। आगे चलते हैं। सगुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध व्याख्याताओं में थे तुलसीदास और नाभादास, जैसे राम भक्त और निम्बार्क, वल्लभाचार्य, चैतन्य, सूरदास और मीराबाई जैसे कृष्ण भक्त। तो ये सभी लोग जो है सगुण संप्रदाय के से बिलोंग करते थे। सगुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध व्याख्या व्याख्याताओं में थे कौन? तुलसीदास और नाभादास जैसे राम भक्त और निम्बार्क।
ये तुलसीदास और नाभादास एक किसके भक्त थे? राम के भक्त थे। और निम, निम्बार्क, वल्लभाचार्य, चैतन्य, सूरदास और मीराबाई, आप जानते हैं कि मीराबाई कृष्ण की भक्ति में लीन थी, उनके प्रेम की दीवानी थी कृष्ण के। तो यही बता रहा है कि तुलसीदास और नाभादास राम के दीवाने थे, राम के भक्त थे, उनको मानते थे। और ये जो है निम्बार्क, वल्लभाचार्य, चैतन्य, सूरदास और मीराबाई ये कृष्ण को मानते थे। चलिए आगे चलते हैं। निर्गुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध प्रतिनिधि थे कबीर। कबीर जी निर्गुण को मानते थे, जिन्हें भावी उत्तर भारतीय पथों का आध्यात्मिक गुरु माना गया है। शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन के विरोध में दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा चार मतों की मतों की स्थापना की गई। शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन, तो अद्वैत दर्शन के प्रतिपादक कौन हो गए? शंकराचार्य। शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन के विरोध में दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा चार मतों की स्थापना की गई थी। चलिए आइए देखते हैं, ये चार मत ये हैं। दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा स्थापित चार मत: श्री संप्रदाय, ब्रह्म संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय, सनकादि संप्रदाय। अब इधर देखते हैं, श्री संप्रदाय से संबंधित है रामानुजाचार्य, और ये जो है विशिष्ट द्वैतवाद को मानने वाले थे। माधवाचार्य द्वैतवाद, विष्णु स्वामी शुद्ध द्वैतवाद, निम्बार्काचार्य द्वैताद्वैतवाद। आइए आगे चलते हैं, देखते हैं भक्ति आंदोलन के संत। थोड़ा थोड़ा देख लीजिए, पूछ लेता है इन लोगों के बारे में। रामानुजाचार्य ग्यारहवीं शताब्दी, इन्होंने राम को अपना आराध्य माना। राम को अपना आराध्य माना। इनका जन्म 1017 ईस्वी में मद्रास के निकट पेरुम्बर नामक स्थान पर हुआ। ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। रामानुज ने वेदांत में प्रशिक्षण अपने गुरु कांचीपुरम के यादव प्रकाश से प्राप्त किया था। देखिए तो रामानुजाचार्य जो है भगवान राम को अपना आराध्य मानते थे और इनका जन्म जो है मद्रास के निकट पेरुम्बर नामक स्थान पर हुआ था। ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। रामानुज ने वेदांत में प्रशिक्षण अपने गुरु कांचीपुरम के यादव प्रकाश से प्राप्त किया था। तो यादव प्रकाश को ही अपना गुरु मानते थे। आगे चलते हैं रामानंद। रामानंद का जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रयाग में हुआ था। इनकी शिक्षा प्रयाग तथा वाराणसी में हुई। सॉरी दोस्तों, इन्होंने अपना संप्रदाय सभी जातियों के लिए खोल दिया, अर्थात ये जात पात में नहीं मान विश्वास करते थे। रामानुज की भांति इन्होंने भी भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार किया। इन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम राम एवं सीता की आराधना को समाज के समक्ष रखा। रामानंद की बात हो रही है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम एवं सीता की आराधना को समाज के समक्ष रखा। रामानंद के बारह शिष्यों में दो स्त्रियां पद्मावती एवं सूरसरी थीं। तो रामानंद के जो बारह शिष्य थे उसमें दो स्त्रियां थीं, पद्मावती एवं सूरसरी। ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है। ये स्टैटिक जो जीके है ये आपके जीवन भर काम आने वाला है। आप अपने पूरे जीवन में इनको इसको कोट कर सकते हैं। इनके प्रमुख शिष्य थे रैदास, हरिजन थे, कबीर, जुलाहा, धन्ना जाट, सेना नाई, पीपा राजपूत, सधना कसाई। तो बारह शिष्य थे, बारह शिष्य में दो महिलाएं थी, पद्मावती और एवं सुरसरी। और देखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, और अभी बाकी लोग का नाम नहीं दिया हुआ। तो यहाँ पर देख लीजिए, रैदास जी हरिजन थे, कबीर जुलाहा थे, धन्ना जाट थे, सेना जो है नाई जाति से थे, पीपा जो है राजपूत थे और सधना जो है कसाई थे। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> कबीर जी, देखिए कबीर का नाम बहुत ही चर्चित है। कबीर का जन्म चौदह सौ चालीस ईस्वी में विवादास्पद है, में वाराणसी में एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से लोक श्रुतियों के अनुसार हुआ था। लोक लज्जा के भय से उसने नवजात शिशु को वाराणसी के लहरतारा के पास एक तालाब के समीप छोड़ दिया।
तो विधवा ब्राह्मणी, अर्थात उनका शादी हुआ होगा फिर टूट गया होगा या पति जी गुजर गए होंगे। तो कबीर की का जन्म जो है विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। लोक लज्जा के भय से उसने नवजात शिशु को वाराणसी में लहरतारा के पास एक तालाब के समीप छोड़ दिया। जुलाहा नीरू तथा उसकी पत्नी नीमा ने इस नवजात शिशु को अपने घर ले आए। इस बालक का नाम कबीर रखा गया। कबीर की शादी लोई से हुई। उनके दो बच्चे हुए और उनकी जिंदगी आम गृहस्थ जैसी ही थी। सॉरी दोस्तों, उन्होंने ये अभी थोड़ा सा मैं खा लिया हूँ और पेट में जलन जैसे हो रही है। जलन का मतलब कि जो आदमी थोड़ा सा बिना टाइम का जो खा लेता है। उन्होंने राम, रहीम, हजरत, अल्लाह आदि को एक ही ईश्वर के अनेक रूप माने। राम, रहीम, हजरत, अल्लाह आदि को एक ही ईश्वर के अनेक रूप माने। इन्होंने जाति प्रथा, धार्मिक कर्मकांड, बाह्य आडंबर, मूर्ति पूजा, जप तप, अवतारवाद आदि का घोर विरोध करते हुए एकेश्वरवाद में आस्था व्यक्त की एवं निराकर ब्रह्मा की उपासना को महत्व दिया। एक ईश्वर को मानते थे और निर्गुण भक्ति धारा से जुड़े कबीर ऐसे प्रथम भक्त थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन का निर्वाह किया। तो कबीर संत थे ही, लेकिन ये अपना गृहस्थ जीवन जीते थे। तो संत होने का मतलब ये नहीं होता कि आप घर द्वार छोड़ करके और चले जाएं हिमालय की गुफा में, ये सब दिखावा होता है। आप कहीं भी रहकर संत के, के रूप में और उसके सिद्धांतों को पालन करते हुए काम कर सकते हैं। इनके अनुयायी कबीर पंथी कहलाए। कबीर के उपदेश शब्द सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित है। सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित है। शब्द जो है सिखों का आदि ग्रंथ है। कबीर की वाणी का संग्रह, ये किसका संग्रह है? उपदेश का। शब्द वाणी का संग्रह बीजक शिष्य धर्मदास द्वारा संकलित। शब्द और बीजक कबीर के रचनाएं मानी जाती हैं, नाम से प्रसिद्ध है। <clears throat> बीजक में तीन भाग हैं, रमैनी, शब्द और साखी।
उनकी भाषा को साधुकड़ी कहा गया है, अर्थात वो किसी बहुत माने बंधन में बंध करके नहीं बोलते थे, जो उनको विचार आता था वो वैसे उसी भाषा में बोल देते थे। इसमें ब्रज भाषा, अवधी एवं राजस्थानी के शब्द पाए जाते हैं। कबीर की दास की मृत्यु 1510 ईस्वी में मगहर में हुई। तो इनका जन्म जो है वाराणसी में और मृत्यु मगहर में। चलिए आगे चलते हैं। कबीर सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे। आगे चलते हैं गुरु नानक। गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में अविभाजित पंजाब के रावी नदी के तट पर स्थित तलवंडी नामक ग्राम में हुआ था, जो अब ननकाना साहिब के नाम से विख्यात है। जो अब ननकाना साहिब के नाम से विख्यात है। उनकी माता का नाम तृप्ता, गुरु नानक की माता का नाम तृप्ता। आगे चलते हैं। गुरु नानक की माता का नाम तृप्ता देवी तथा पिता का नाम कालू राम था। तृप्ता देवी और पिता का नाम कालू राम था। बटाला के मूल राज खत्री की बेटी सुलक्षणी से उनका विवाह हुआ। गुरु नानक के बारे में बात कर रहा है। बटाला के मूल राज खत्री की बेटी सुलक्षणी से उनका विवाह हुआ, जिससे उन्हें दो पुत्र हुए। उन्होंने देश का पांच बार चक्कर लगाया, जिसे उदासीस कहा जाता है। उन्होंने <clears throat> कीर्तनों के माध्यम से उपदेश दिए। वे काव्य रचना करते थे और रबाब रबाब के संगीत के साथ गाया करते थे। सारंगी उनका स्वामी भक्त शिष्य मर्दाना बजाया करता था। सारंगी उनका स्वामी भक्त शिष्य मर्दाना बजाया करता था। अपने जीवन के अंतिम क्षणों में उन्होंने रावी नदी के किनारे करतारपुर में अपना डेहरा डेहरा या डेरा मठ स्थापित किया। अपने जीवन काल में ही उन्होंने आध्यात्मिक आधार पर अपने पुत्रों की जगह देखिए क्या कह रहा है कि अपने जीवन के अंतिम क्षणों में उन्होंने रावी नदी के किनारे करतारपुर में अपना डेरा या मठ स्थापित किया। अपने जीवन काल में ही उन्होंने आध्यात्मिक आधार पर अपने पुत्रों की जगह अपने शिष्य भाई लहना अंगद को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। अपने जीवन काल में आप देखते हैं कि अक्सर होता है कि आदमी अपना साम्राज्य जो है अपने बाद अपने पुत्र को देता है, लेकिन यहाँ पर क्या कर रहा है, आध्यात्मिक आधार पर अपने पुत्रों की जगह अपने शिष्य भाई लहना अंगद को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। इनकी मृत्यु 1538 ईस्वी में करतारपुर में हुई। नानक ने सिख धर्म की स्थापना की। ये वही गुरु नानक हैं जो सिख धर्म की स्थापना की है। नानक सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। नानक जो है सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। चलिए आगे चलते हैं, चैतन्य स्वामी को देखा जाए। चैतन्य का जन्म चौदह सौ छियासी ईस्वी में नवद्वीप बंगाल के मायापुर गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र तथा माता का नाम शची देवी था। चैतन्य के जन्म में नवद्वीप बंगाल के मायापुर गांव में हुआ था। इनके मायापुर गांव, देखिए थोड़ा सा इसमें चीजें याद करिए, दिमाग में बैठाइए। बंगाल। इनके पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र एवं माता का नाम शची देवी था। पाठशाला में चैतन्य को निमाई पंडित या गौरांग कहा जाता था। चैतन्य का वास्तविक नाम विश्वम्भर था। इन्होंने गोसाई संघ की स्थापना की और साथ ही संकीर्तन प्रथा को जन्म दिया। इनके दार्शनिक सिद्धांतों को औचित्य, भेदा भेदभाव, भेदवाद, भेदाभेदवाद के नाम से जाना जाता है। सन्यासी बनने के बाद बंगाल छोड़कर पुरी उड़ीसा चले गए, जहां उन्होंने दो दशक तक भगवान जगन्नाथ की उपासना की। इनकी मृत्यु जो है पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी में हो गई। तो ये चैतन्य स्वामी की बात है। आगे देखेंगे हम लोग श्रीमद् वल्लभाचार्य। श्रीमद् वल्लभाचार्य का जन्म चौदह सौ उनासी ईस्वी में चंपारण्य वाराणसी में हुआ था। चंपारण्य वाराणसी में हुआ था। इनके पिता का नाम लक्ष्मण भट्ट तथा माता का नाम यल मगरू था।
पिता का नाम लक्ष्मण भट्ट तथा माता का नाम यलमगरू था। इनका विवाह महालक्ष्मी के साथ हुआ। इनके दो पुत्र थे, गोपीनाथ तथा विट्ठलनाथ। इन्होंने गंगा यमुना संगम के समीप अरैल नामक स्थान पर अपना निवास स्थान बनाया। ये अरैल जो है हमें लगता है कि इलाहाबाद में पड़ता है। वल्लभाचार्य की भक्ति साधना, वल्लभाचार्य ने भक्ति साधना पर विशेष जोर दिया। इन्होंने भक्ति को मोक्ष का साधन बताया। इनके भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग कहते हैं। सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे। चलिए आगे चलते हैं। तो सूरदास जो है वल्लभाचार्य के शिष्य थे। कुछ कहानी जोड़ सकते हैं आप लोग। तो ये खूब पूछा जाता कि सूरदास किसके शिष्य थे, तो वल्लभाचार्य के शिष्य थे। आगे चलते हैं गोस्वामी तुलसीदास। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में राजापुर गांव में इतने 1532 में हुआ था। तुलसीदास, तुलसीदास का नाम कौन नहीं जानता है। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में राजापुर गांव में 1532 ईस्वी में हुआ था। रामचरितमानस की रचना की। इन्होंने रामचरितमानस की रचना की। इनकी मृत्यु जो है 1623 ईस्वी में हुई थी। तुलसीदास मुगल शासक अकबर एवं मेवाड़ के शासक राणा प्रताप के समकालीन थे। तो तुलसीदास जो है अकबर और राणा प्रताप के समकालीन थे। आगे चलते हैं धन्ना। धन्ना का जन्म एक जाट परिवार में हुआ था। राजपूताना से बनारस आकर ये रामानंद के शिष्य बन गए। कहा जाता है कि इन्होंने भगवान की मूर्ति को हठात भोजन कराया था। हठ, फिर जाट जो है तो हठी तो होते ही हैं। इन्होंने भगवान की मूर्ति को हठात भोजन करवाया था। हठात भोजन के भैया भोजन करो नहीं तो दो लाठी लेंगे, मारेंगे। भगवान को इस प्रकार से इन्होंने भोजन कराया था, इसलिए इनको हठात भोजन के लिए माना जाता है। तो धन्ना जो है एक जाट परिवार में इनका जन्म हुआ था और रामानंद के शिष्य बन गए। भगवान की मूर्ति को आगे हम लोग देखेंगे मीराबाई को। धन्ना तो आप देख लिए कि धन्ना जो थे जाट थे और मूर्ति को हठात भोजन कराए थे, इसके लिए जाने जाते हैं। मीराबाई का जन्म चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में मेड़ता जिले के चौकारी ग्राम में हुआ था। मेड़ता जिले के चौकारी ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम रत्न सिंह राठौर था। इनका विवाह पंद्रह सौ सोलह ईस्वी में राणा सांगा के बड़े पुत्र और युवराज भोजराज से हुआ था। राणा सांगा के बड़े पुत्र और युवराज भोजराज से हुआ था। अपने पति की मृत्यु के उपरांत ये पूर्णतः धर्मपरायण जीवन व्यतीत करने लगे। इन्होंने कृष्ण की उपासना प्रेमी एवं पति के रूप में की। कृष्ण की उपासना प्रेमी एवं पति के रूप में की। इनके भक्ति गीत मुख्यतः ब्रज भाषा और आंशिक रूप से राजस्थानी में लिखे गए हैं तथा इनकी कुछ कविताएं राजस्थानी में भी हैं। मृत्यु पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी में हो गई। तो अच्छा, ये विवाह है चौदह सौ अंठानवे और ये हो गया छियालीस, तो लगभग अड़तालीस वर्ष तक ये जिंदा रहे। चलिए आगे चलते हैं। रैदास, ये जाति से चमार थे, बनारस के रहने वाले थे। ये रामानंद के बारह शिष्यों में एक थे। इनके पिता का नाम रघु तथा माता का नाम घुरबिनिया था। पिता का नाम रघु तथा माता का नाम घुरबिनिया था। ये जूता बनाकर जीविकोपार्जन करते थे। इन्होंने रायदासी संप्रदाय की स्थापना की। तो आप जानते हैं कि रविदास आज एक संप्रदाय बन गए हैं और <clears throat> ये जूता बनाकर अपना जीविकोपार्जन करते थे। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, इनके बारे में बहुत अच्छी सी कहानी है पंडित वाली, जो गंगा जी गया और मान लीजिए कि कंगन जो गंगा जी दी थी उसको चुरा लिया था, लेकिन फिर जो कहानी उसको सुने होंगे आप लोग। चलिए, दादू दयाल ये कबीर के अनुयायी थे। अहमदाबाद में हुआ था इनका जन्म। इस इनका संबंध हुनिया जाति से था। सांभर में आकर साभर में आकर इन्होंने ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की।
अकबर ने धार्मिक चर्चा के लिए इन्हें एक बार फतेहपुर सीकरी बुलाया था। इन्होंने निपख नामक आंदोलन की शुरुआत की। इनकी मृत्यु सोलह सौ तीन ईस्वी में हो गई। सुंदरदास दादू के शिष्य थे। आइए आगे चलते हैं दोस्तों। शंकर देव, इन्होंने भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार असम में किया। ये चैतन्य के समकालीन थे। तो शंकर देव, इन्होंने भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार असम में किया। ये चैतन्य के समकालीन थे। चलिए आइए आगे चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ से मुगल साम्राज्य आ जाता है। तो चलिए मुगल साम्राज्य और भक्ति आंदोलन के एक दूसरे में मिलाते नहीं हैं, तो अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे मुगल साम्राज्य। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिए ताकि आपके दूसरे मित्र तक भी पहुँचे। और जैसा भी हो अपना विचार कमेंट बॉक्स में बताइए, आपके तरफ से जो भी सुझाव हो।